हाई फ्रेंड्स शिल्दा.com में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए एक वेजिटेबल रेसिपी लेकर आए हैं जिसका नाम है धही भिंडी दई भिंडी बनाने के लिए हमें चाहिए भिंडी प्याज अद्रक लेसुन हल्दी धन्या पाउडर जीरा पाउडर लाल मिर्च दही राई साबुद जीरा हरे मिर्च नवक और गरम मसाला सबसे पहले भिंडी को लंबे अकार में काट लेंगे अब एक पैन में तील डाल कर उसमें प्याच को तल कर निकाल लेंगे इसके बाद लंबी कटीवी भिंडी को तेल में डाल कर फ्राइ करके निकाल लेंगे पैन में दो चमच तेल डाल कर वन फोर टीस्पून जीरा और वन फोर टीस्पून ड्राइ डाल कर पकाएंगे अब इसमें अद्रे को लसुन का पेस्ट जाल कर मिलाएंगे हरी मिर्श को लंबी काट कर मिलाएंगे तलेवे प्याच का पेस्ट बना कर पैन में डाल कर पकाएंगे पकनी के बाद 3-4 टीस्पून हल्दी 3-4 टीस्पून धन्या पाउडर 3-4 टीस्पून लालमिश डाल कर मिलाएंगे इसमें फाफ टीस्पून पिसावा जीरा डाल कर मिलाने के बाद मता हुआ धई डाल कर मिलाते वे पकाएंगे अब इसमें तलीवी बिंडी को पैन में डाल देंगे इसके अंदर 1-5 टीस्पून नमख और 1-5 टीस्पून गरम मसाला डाल कर मिलाएंगे एक से दो मिनिट पकाने के बाद गैस बंद कर देंगे इस तरह से मिलाएंडी तयार है आप स्क्रीन पर दिये गए वीडियो लिंक पर क्लिक करके हमारी अन्य रेसिपीस को भी देख सकते हैं अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे यूटूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें जल्दी एक नई रेसिपी के साथ आप से फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए गुड़ बाए